दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Veg nuggets. देखने में कितने क्रंची हैं, ऑफ कोर्स मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं इनको बनाना। सबसे पहले हमें आलू को बॉईल करना है। किस तरह करना है थोड़ा सा बता देती हूँ। यहाँ पर कुकर में एक वायर स्टैंड नीचे रखेंगे, ऊपर से आलू जो है उनको सेट कर लेंगे। पाँच मीडियम साइज़ के आलू मैंने यहाँ पर लिए हैं। लगभग आधा गिलास पानी डाल देंगे और स्टीम में अब हम इनको पकाएंगे। ऐसा करने से आपके जो आलू हैं वो स्टीम में पकेंगे और उनका जो टेस्ट है वो कई गुना ज़्यादा होता है और आलू के अंदर पानी भी नहीं जाता, तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं इस तरह से अगर आप आलू उबालेंगे तो। तो आलू जो हैं उबलकर तैयार हैं। मीडियम फ्लेम पर मैंने तीन से चार सीटी इसमें लगा ली हैं। अब हम क्या करेंगे, इनका जो छिलका है वो हटा देंगे और इनको अच्छे से मैश कर लेंगे। एक तरह से जैसे हम आटा बनाते हैं ना, उस कंसिस्टेंसी में हमें इसको मैश करना है। आप चाहें तो मैशर का इस्तेमाल कर लें या फिर हाथ से भी इसको आराम से ऐसे मैश कर सकते हैं। तो दोस्तों, जितना अच्छे से आप आलू को मैश करेंगे उतना ही इजी होगा हमें इनको बाइंडिंग करना। तो आलू को आप एकदम बढ़िया से मैश करें। और इसके बाद यहाँ पर एक छोटी कटोरी मैंने फ्रोज़न कॉर्न्स लिए हैं, एक छोटी कटोरी ग्रीन पीस और ये बिल्कुल बारीक कटी हुई गाजर। आप देख सकते हैं जितना बारीक आप काट सकते हैं उतना बारीक काटिए। और एक छोटी कटोरी ही मैंने ये पनीर लिया है, इसको कद्दूकस कर लिया है। और यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्चें मैंने बिल्कुल बारीक काट ली हैं। एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, आधा चम्मच वाइट पेपर पाउडर और ये एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर मैंने डाला है। और नमक मैंने यहाँ पर एक चम्मच प्लस थोड़ा सा दो पिंच और उससे ज़्यादा यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। ये मैंने तीन से चार ब्रेड को पाउडर बना के ले लिया है। तो थोड़ा थोड़ा ये जो ब्रेड का पाउडर है ना, ये हम इसमें डालते जाएंगे और इसको मैश करते जाएंगे। एक्चुअली ये जो ब्रेड का पाउडर है ये हम अकॉर्डिंगली डालेंगे, जितना हमें ज़रूरत होगा उतना हम इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने थोड़ा सा ब्रेड का पाउडर इसमें और डाल दिया है। सारी चीज़ों को मिला लेंगे अच्छे से। आप ऐसे बाइंड करके आप हाथ से देखें तो आपको समझ आएगा कि हमें कितनी ब्रेड की इसमें रिक्वायरमेंट होगी। मैक्सिमम तीन से पाँच ब्रेड के बीच में आप पाउडर बना के ले लें। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको बाइंड किया है और ये अच्छे से जो है बाइंड हो रहा है। तो इसका मतलब ये जो ब्रेड है ये इनफ हमने इसमें डाली है। तो स्टफिंग जो है वो रेडी है। अब हम क्या करेंगे, ऐसे छोटे छोटे से स्क्वायर शेप में इनको बना लेंगे हाथ से, ताकि जो इनका लुक है वो भी एकदम बाज़ार के नगेट जैसा आए। और ये देखिए आप, मैंने जो सारे nuggets हैं वो बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर ली है, लगभग पाँच से छः चम्मच मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमें डालेंगे और एकदम पतली सी स्लरी मतलब घोल हमें बनाकर तैयार करना है। तो आप देखिए जिस तरह की कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ उसी तरह की कंसिस्टेंसी एकदम हमें चाहिए ये कॉर्नफ्लोर का घोल बनाने के लिए।
तो ये जो घोल है ये बनकर तैयार है। इसको साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़े से कॉर्नफ्लेक्स को, जो कॉर्नफ्लेक्स आते हैं ना एकदम बिना फ्लेवर वाले, उनको मैंने ऐसे पीस कर एकदम चूरा बना लिया है। और ये थोड़े से ब्रेड क्रम्स मैंने लिए हैं। ब्रेड को पीस कर पाउडर बना के फ्रिज में मैंने एक दिन पहले रख दिया था, तो ये अगले दिन तक एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं। तो घर में ही ऐसे हम ब्रेड क्रम्स भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो दोनों चीज़ों को बराबर मात्रा में हम लेंगे और एक बड़े से मिक्सिंग बाउल में डालकर इनको मिला देंगे। ये जो कॉर्नफ्लेक्स हमने डाले हैं ना, इनको डालने से इसका जो क्रंच है वो और भी डबल हो जाएगा। तो आप दोनों ही चीज़ों का यहाँ पर इस्तेमाल करें। तो नगेट की कोटिंग के लिए जितने इंग्रेडिएंट्स हमको चाहिए सब रेडी हैं। तो हम क्या करेंगे, एक नगेट ऐसे उठाएंगे, स्लरी में डिप करेंगे और उसको रैप कर देंगे अच्छे से। ये देखिए मैंने ये जो कॉर्नफ्लेक्स और ब्रेड क्रम्स लिए हैं इसमें रैप कर दिया है। वापस से हम इसको एक बार और डिबाएंगे और उसके बाद इसको एक बार फिर से रैप करेंगे। ऐसे डबल कोट करने से ना इसका जो क्रंचीनेस है वो भी डबल आएगा। डबल नहीं मैं बोलूँगी, वो चार गुना आएगा। एकदम केएफसी जैसा जो क्रंच है वो इसके ऊपर आएगा। तो इसी तरह से हम सारे जो nuggets हैं वो डबल डबल कोटिंग करके तैयार कर लेंगे। तो सारे जो nuggets हैं वो मैंने तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर मीडियम हॉट ऑयल में हम इनको डालेंगे और फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। जैसे ही ये nuggets एक तरफ से सिक जाएं, इनको हम करछी की मदद से पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए कितने कितने गोल्डन ये हो गए हैं और अंदर से इनको अच्छे से सिकना चाहिए। इसके लिए आप इनको हाई फ्लेम पे मत सेकिए, सिर्फ मीडियम फ्लेम पर आप इनको फ्राई कीजिए गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये देखिए यहाँ पर ये कितने बढ़िया गोल्डन ब्राउन जो Veg nuggets हैं बनकर तैयार हो गए हैं। ऐसे ही हम सारे जो nuggets हैं उनको सेक लेंगे। आप चाहें तो इनको एक बार निकालिए और वापस से भी एक बार रीफ्राई कर सकते हैं, बट I would say कि एक ही बार में बहुत अच्छे से हो जाते हैं, आपको इनको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए आप कितने क्रंची, कितना परफेक्ट कलर इनके ऊपर आया है और कितनी आसानी से घर में अवेलेबल सामान से हम इनको बनाकर तैयार कर रहे हैं। दोस्तों आप चाहें तो इनको स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, ये जो कुछ मैंने जो nuggets बच गए थे उनको स्टोर कैसे करना है। यहाँ पर मैंने एक डब्बे में ये पार्चमेंट पेपर लगा लिया है और अब हम ये जो बचे हुए nuggets हैं इनको सेट कर देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आप इनको रखिए, ऊपर से पार्चमेंट पेपर से कवर करेंगे और ढक्कन लगाकर आप इनको 15 से 20 दिनों तक आराम से फ्रीज़र में रख सकते हैं। और जब भी आपका मन करे आप निकाल कर इनको फ्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए। दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद और फिर मिलेंगे ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ।